एलो एब्रीबन आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि या का वर्चुल शोरूम इसके अंदर आप देख सकते हैं किया की सेल्टोस, किया सॉनेट और इनकी एक लक्षरी गार जो की है किया कार्नेवल तो आज की वीयों में हम देखने वाले हैं Kia Carnival के Features, Engine Specifications and Colors Kia की Carnival की बात करें तो ये काफी Rich Persons को ही Target करती है जो की Driver को Hire करके ही Commute करते हैं Friends से अगर बात करें तो इसके अंदर आपको Dual Projector Headlamps मिल जाते हैं साथ ही साथ एलेगी DRLs भी मिल जाती हैं and Kia की Signature Tiger Nose Grail भी मिल जाती है साथ ही साथ इसके अंदर आपको Friends Core Parking Sensors भी मिल जाती हैं and Fog Lamps भी मिल जाती हैं Friends से बात करें तो overall एक काफी Elegant Look आती है and Roof से बात करें तो इसके अंदर आपको Roof Rails and Dual Sunroof भी मिल जाती हैं Size से बात करें तो इसके अंदर Electrically Adjustable and Foldable Overviews मिल जाती हैं and Carnival में आपको Two Types के Law Views मिल जाती है and अगर Size की बात करें तो इसके अंदर आपको 18 Inches का Size मिल जाती हैं Carnival के Rear Doors की बात करें तो वो Automatically Open या Close हो जाती हैं with a Click of a Button Roots से बात करें तो इसके अंदर आपको Shark Finantina भी मिल जाता है and Rear से बात करें तो इसके अंदर LED Tail Lamps मिल जाती है Rear Camera मिल जाता है with Rear Wiper and Washer Carnival के अगर Price Range की बात करें तो Approx 30 to 40 Lacks के बीच में बढ़ती है and Other Cars की बात करें जो की इस Range में आती हैं Toyota Fortuner, Ford Endeavor, MG Gloucester, Mahindra, Alturas G4 and Kia Carnival एक कापी जादा Luxury MPV है and Doors की बात करें तो यह Electrically Open होते हैं जो की कापी जादा VIP Treatment देते हैं इसका Example आपके सामने है Kia Carnival में आपको 3 Variants मिल जाती हैं जो की यह Premium, Prestige and जो Top of the Line आता है हो है Limousine and Sitting Options की बात करें तो इसके अंदर 7, 8 and 9 Seater Options मिल जाती हैं and Engine Option की बात करें तो इसके अंदर आपको 2.2 L का Diesel Engine मिल जाता है with 8 Speed Automatic Transmission and Next Exterior Feature की बात करें तो इसके अंदर Automatic Boot Opening जैसा feature भी मिल जाता है जो की यह काफी Convenient Feature रहता है इसके अंदर आप Easily Last Row को Fold करके अपना Boot Space Increase कर सकते हैं and Color Options की बात करें तो इसके अंदर आपको एक Silver Color मिल जाता है जो की आप देख रहे हैं and इसके बाद एक Black Color आता है जो की एक काफी ज़्यादा Premium लगता है इसके बाद and जो एक Last Color बचता है वो है White Color Carnival में आपको दो Alloy Views के Options भी मिल जाते हैं जो की एक रहते हैं Dual Tone Options के साथ and दूसरे रहते हैं Silver Finish के साथ So, आच की वीडियो में तनाई, थैंक यू सो मुच वर वाचिं दिस वीडियो and प्लेस सब्सक्राब तो इस चैनल